कौन लाया? कौन लाया मोदी को? मोदी में हिम्मत कहां से आई? ये देश की जनता है जो मोदी को लाई है और देश की जनता के आशिरवाद है जिससे मुझे ताकर पाई है इसलिए कौंग्रेस अपने सारी दुश्मनी मोदी के साथ ही देश की जनता से भी निकाल रही है वो सिर्म मुझे नहीं है आपको भी परिशान करने में लगे हुए है मेरे परिवार जनों बंतब देश के मेरे पैरे भाई और भेनों आपको बरियेक सीखियात जरूर रखनी ह कभी मत बुलिए कौंग्रेस आई तबाहिल आई जहां जहां कौंग्रेस आई वहां वहां तबाहिल आई अगर गलती से भी कौंग्रेस आ गई तो फिर तो आपको सरकार से मिलने वादी सारी मदद ये बंद कर देंगे कौंग्रेस आई तो मुफ्त राशन मिलना बंद हो जाएगा कौंग्रेस आई तो मुफ्त इलाज मिलना बंद हो जाएगा कौंग्रेस आई तो किसान सम्मान निजी के पैसे मिलने बंद हो जाएगे यहां जो सिवराजी की सरकार ने लाली बेहना लाली लक्ष्मी जैसी योजनाय चलाई है यह उनको भी नहीं छोड़ेंगे इसलिए आपको अपना एक-एक वोट को कमल के फूल पर डाल कर कॉंग्रेस के घोटाले भाज़ों को रोकना है आप मेरी एक बार और आखिर रियाद रखिएगा यहां MP में कॉंग्रेस ने आपके सामने दो ऐसे नेता खड़े किये हैं जो कई वर्दसकों से मत्यप्धेश कॉंग्रेस को चलाते हैं अब आज क्या काम कर रहे हैं दोनों कपड़ा फाड़ नेता बन गए हैं एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे हैं और दोने आफने समर्थकां को कहते तुर उसके कपड़े फाड़ वह अपने चेलों को गयता है तुम उसके कपड़े फाड़ यही नेता lap को 200 तक और डाव में पासे हारने के बाद मर्दप्रदेश कॉंग्रेश पर किसका बेटा कभ्या करेगा उनकी लड़ाई यह हैं अपने बेटों को सैट करने में वो पूरे मर्दप्रदेश को अपसेट करने में लगे हुए है जिनको सिर्व अपने बेटों के ही चिंता है वो MPK गरीब बंचीत मद्दंबर के बेटे बेटियों के चिंता ही नहीं कर सकते हैं हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद